कामधेनु के बारे में तो आप सबने सुना होगा, लेकिन क्या आप लोग ये जानते हैं कि माता कामधेनु की चार पुत्रियां हैं और वो चारों पुत्रियां चारों दिशाओं में जितने मनुष्य इस धरती पर हैं उन सब के लिए अन्न, धन, जल, पानी की व्यवस्था रखती हैं। इसका मतलब उसको सशक्त करती हैं, सुनिश्चित करती हैं कि हाँ, सभी जीवों को भोजन पानी समय पर मिले और वो चारों दिशाओं में वास करती हैं। सुरभि पूर्व दिशा में वास करती है, सुभद्रा पश्चिम दिशा में वास करती है, धेनु उत्तर दिशा में वास करती है और दक्षिण दिशा में वास करती है अर्शिका। हम और आप बहुत ही साधारण जीव हैं। हमको नहीं पता कि इस जगत को चलायमान रखने के लिए परमात्मा ने कितनी छोटी-छोटी कड़ियां जोड़कर तैयार किया है इस श्रृंखला को, जो सुचारू रूप से हजारों साल से चल रही है। हमें इनका सम्मान करना चाहिए।